Hello friends, this side is Adnan Khan and you are watching Smart Movies Walk channel. आज हम रिव्यू करने वाले हैं सोनी सिक्स पर रिलीज हुई Scam 1992 the Harshad Mehta story. Video start करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दें। ये स्टोरी है हर्षद मेहता की, जो कि एक ब्रोकर थे और उन्होंने स्टॉक मार्केट को अलग ही हाइट पर पहुंचा दिया था और 1990 में वो स्टॉक मार्केट के बिग बुल कहलाए जाते थे। जैसे कि कहते हैं कि जो जितनी तेज़ी से ऊपर उठता है उतनी ही तेज़ी से वो नीचे भी गिर जाता है। कहानी शुरू होती है 1980s में हर्षद मेहता के स्ट्रगलिंग करियर से और किस तरह वो इंडिया के स्टॉक मार्केट के किंग बनते हैं और किस तरह उनका डाउनफॉल होता है। ये सब जानने के लिए आपको देखनी होगी ये वेब सीरीज़, जिसमें टोटल 10 एपिसोड हैं और हर एक एपिसोड तकरीबन एक घंटे लंबा है। आइए देखते हैं ऐसा क्या स्पेशल है इस वेब सीरीज़ में जिसकी वजह से आपको अपना कीमती टाइम इस वेब सीरीज़ को देना भी चाहिए या नहीं। इस वेब सीरीज़ को जो परफेक्ट बनाती है वो है इसकी कहानी और सभी कैरेक्टर का दमदार परफॉर्मेंस। तो कहानी तो आप सब लोग जान ही चुके हैं, कहानी बेस्ड है हर्षद मेहता की बायोपिक पर। बात करें सभी कैरेक्टर के परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर सबसे पहले नाम निकल के आता है pratik gandhi का, जिन्होंने हर्षद मेहता के कैरेक्टर में जान डाल दी है। pratik gandhi ने हर्षद मेहता के कैरेक्टर को इस खूबसूरती से प्ले किया है जैसे कि वो इसी कैरेक्टर के लिए बने हों और उन्होंने लाजवाब एक्टिंग की है। इस वेब सीरीज़ में बहुत सारे कैरेक्टर हैं, मैं यहाँ सभी का नाम तो नहीं ले पाऊँगा, लेकिन जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर हैं उनके बारे में ज़रूर बताऊँगा। जैसे कि सुचेता दलाल, जिन्होंने टाइम्स ऑफ इंडिया के रिपोर्टर का कैरेक्टर प्ले किया है, अश्विन मेहता, जिन्होंने हर्षद मेहता के भाई का कैरेक्टर प्ले किया है, प्रणव सेठ, जिन्होंने हर्षद मेहता के दोस्त का कैरेक्टर प्ले किया है। इन सभी का परफॉर्मेंस माइंड ब्लोइंग है। और यहाँ पर मैं रजत कपूर का नाम ज़रूर लेना चाहूँगा। उनकी एंट्री इस सीरीज़ के आखिर में होती है, लेकिन वो ज़बरदस्त इम्पैक्ट छोड़कर जाते हैं और सभी साइड एक्टरों ने ज़बरदस्त एक्टिंग की है। बात करें डायरेक्शन की तो डायरेक्शन कमाल का है। हर कैरेक्टर की डिटेलिंग बहुत ही अच्छी तरीके से दी गई है और छोटी-छोटी चीज़ों की बारीकियों का ध्यान भी रखा गया है। इस वेब सीरीज़ का एक और प्लस पॉइंट है इसके डायलॉग। डायलॉग इतने कमाल के लिखे गए हैं कि आपको काफ़ी टाइम बाद इतने अच्छे डायलॉग सुनने को मिले होंगे। सीरीज़ ख़त्म होने के बाद भी आपको डायलॉग याद रह जाते हैं। सीरीज़ को काफ़ी हद तक रियलिस्टिक रखा गया है, जिसकी वजह से आप सीरीज़ से पूरी तरीके से कनेक्ट हो पाते हैं। एंड होते होते ये सीरीज़ आपको इमोशनल भी कर जाती है। ये थे इस सीरीज़ के सारे पॉजिटिव पॉइंट। अब बात कर लेते हैं इस सीरीज़ के कुछ निगेटिव पॉइंट्स की। सीरीज़ को थोड़ा छोटा रखा जा सकता था और सारी कहानी 7 से 8 एपिसोड में ख़त्म की जा सकती थी। इस फिल्म की लंबी लेंथ इसको थोड़ा सा बोर बनाती है और स्टॉक मार्केट की डिटेलिंग भी काफ़ी अच्छी तरीके से नहीं दी गई है। अगर आपको स्टॉक मार्केट के बारे में कुछ भी नहीं पता तो ये सीरीज़ आपको थोड़ा सा बोर कर सकती है।
क्रिटिक्स को ये सीरीज़ बहुत ज़्यादा पसंद आई है और आईएमडीबी पर इसकी रेटिंग 9.4 है, जो कि माइंड ब्लोइंग है। अगर मेरी बात करें तो मुझे ये वेब सीरीज़ बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। ज़बरदस्त परफॉर्मेंस, स्टोरी और माइंड ब्लोइंग डायलॉग्स इसको एक परफेक्ट वेब सीरीज़ बनाते हैं, जो कि मेरे अकॉर्डिंग आप लोगों के लिए एक मस्ट वॉच है। मेरी फाइनल रेटिंग रहेगी 1992 स्कैम के लिए 4 स्टार आउट ऑफ 5। दोस्तों, आपको ये वेब सीरीज़ कैसी लगी कमेंट सेक्शन में नीचे लिखकर ज़रूर बताएं। मैं हूं Adnan Khan और आप देख रहे हैं Smart Movies Walk चैनल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।